हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Dermiford Cream के बारे में। अगर आपको किसी भी तरह का स्किन से जुड़ी कोई प्रॉब्लम है, skin allergy, skin fungus infection या बैक्टीरियल इन्फेक्शन या जांघों के बीच में होने वाले पसीने से allergy, इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम है तो इन सभी पर्पज़ों में काफ़ी फ़ायदेमंद, काफ़ी बिकने वाला और काफ़ी यूजफुल मेडिसिन है Dermiford Cream. तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Dermiford Cream के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या क्या काम है और आप इसे किस किस पर्पज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं, यूज़ करने का सही तरीका क्या है, इसके क्या side effects हो सकते हैं, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Dermiford Cream के बारे में, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर पैंसठ रुपये की प्राइस में पंद्रह ग्राम के पैकिंग में और लीफूड कंपनी की बनाई हुई यह मेडिसिन है। अगर अब हम बात करें इसके क्या क्या कॉम्बिनेशन है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, तो इसमें चार कॉम्बिनेशन है और चारों कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी यूजफुल है। तो जैसे कि पहला कॉम्बिनेशन जो कि कीटोकोनाजोल, जो कि फंगस इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन को दूर करने में यूजफुल होता है, इचिंग और ringworm की शिकायत को दूर करने में फ़ायदेमंद होता है। इसके बाद है लोडोक्लोरी हाइड्रोक्सीक्यूनोन कॉम्बिनेशन, जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन, फंगस इन्फेक्शन और इन्फ्लामेशन में यूजफुल होता है। इसके बाद बात करें जेंटामाइसिन, जो कि एक एंटीबायोटिक सॉल्ट है और ये allergy की प्रॉब्लम और इचिंग की प्रॉब्लम में फ़ायदेमंद होता है। इसके बाद जो कि लास्ट सॉल्ट है जो कि क्लोबिटासोल, यह एक स्टेरॉइड सॉल्ट है और इस सॉल्ट को लंबे समय तक इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और अगर हम बात करें इसका यूज़ क्या है तो यह allergy की प्रॉब्लम, रेडनेस की शिकायत को दूर करने में इस्तेमाल किया जाता है। तो यह था इन कॉम्बिनेशनों के फ़ायदे के बारे में। इसके हम बात करते हैं इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और आप इसे किस किस पर्पज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप इसे दाद, खाज, खुजली की प्रॉब्लम में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा बरसात में होने वाले allergy या फुंसी होना या फोड़े होना, उन सभी पर्पज़ में भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद है जो कि इसके बाद जो कि बरसात में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलती है, जो कि अंगुलियों में पानी लग जाना या पैरों में पानी लग जाना, ज़्यादा बरसात में रहने के कारण या ज़्यादा पानी में रहने के कारण इस तरीके की उंगलियों में फंगल इन्फेक्शन या फंगस इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसको दूर करने में काफ़ी यूजफुल है। उसके अलावा यह अगर आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन, फंगस इन्फेक्शन या फंगल इन्फेक्शन है तो आप इन सभी पर्पज़ में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपको खुजली होने के बाद जिस एरिया पे भी खुजली होती है, दाद होती है, उस एरिया का सफ़ेद रह जाना है, safed dhbbe रह जाना है, उसमें भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद pasine se hone wali जांघों के बीच में खुजली, इन सभी पर्पज़ों में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं और ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो यह था इसके फ़ायदे के बारे में हम बात करें, इसके यूज और किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, तो आप इसे दिन में कभी भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस्तेमाल करने से पहले जिस एरिया पे आप इस क्रीम का इस्तेमाल करना चाहते हैं उस एरिया को अच्छे से धो लें। धोने के लिए आप किसी अच्छे मेडिकेटेड सोप का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके बाद उस एरिया को सूख जाने दें। उसके बाद आप इसे हल्के हाथों से उस एरिया पे लगा दें, ज़्यादा रगड़े नहीं। आप इस क्रीम को लगाते वक्त आप इसे हल्के हाथों से लगा के छोड़ दीजिए। तो आप इस तरीके से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद बात करें इसके क्या side effects हो सकते हैं, तो इसके बहुत ही रेयर चांस होते हैं जो कि side effects देखने को मिलते हैं, नहीं तो इसके कोई side effects नॉर्मल स्तर पे ही होते हैं। अगर आपको side effects भी होते हैं तो जैसे कि allergy या रेडनेस की शिकायत हो सकती है अगर आपको side effects होते हैं तो। तो यही था Dermiford Cream के बारे में जानकारी। अगर आपको ये वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आपको ये वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching.